आप सभी का ग्यान चेतन्य चैनल पर बहुत स्वाथ करती हूं आज के इस वीडियो में हम EVS से रिलेटेड सीटेट के एक्जाम में जो question answer आए उसको हम करने वाले हैं तो ये वाले जो question रहेंगे वो एक जन्बरी 2022 को paper जो हुआ था उससे ही मैंने ये सारे question लियें तो शुरू करते हैं इस तॉल के विसे में इमलिक्त में से सही कितन हमको चुरना तो इस तॉल भालू जैसा दिखता है बिलकुल दिखता है और दिन के लगवा 22 गंटे ब्रक्ष की शाखा पर उल्टे सिर लटका कर सोते रहते हैं आगे है चिंपैंजी इस तॉल जो है चिंपैंजी जैसे दिखता है तो ये गलत हो जाएगा वन मानूस जैसे दिखते हैं और दिन में लगवा 17 गंटे ब्रक्ष की शाखा पर उल्टे लटके रहते हैं और दिन के लगवा 17 गंटे जो है ब्रक्ष की साखा पर उल्टे लटके रहते हैं तो डी ऑप्षन हमारा यहां पर सही हो जाएगा तो बिल्कुर सही बात कहरे हैं कि यहां पर जो है इस तॉल जो है भालू जैसे देखते हो दिन के लगवा 17 गंटे जो है ब्रक्ष की साखा पर उल्टे सिल लटका कर सोते रहते हैं, ये दच्चिड और मद एशिया में पाए जाते हैं, तो यहां पर important fact ये है, कि ये दच्चिड और मद एशिया में पाए जातने वाले मद्यम आकार का एक शाकारी इस्तंधारी पढ़ानी है, इस्तौल दो परकार के होते हैं, दो पंजे वाले और तीन पंजे वाले, आगला question है, जब किसी एक कपड़े पर दूद को उड़ेलते हैं, मलाई उस पर ही रह जाती है, प्रत्थक्की करण की ये प्रकरिया क्या है, तो यहां पर क्या है, A option हो जाएगा, filtration, क्योंकि हम उसको चानते ही तो हैं, तो filtration क्या है, हमा प्रत्थक्की करण की ये प्रकरिया निस यंदन कहलाती है, ये प्रकरिया जिसमें ठोस कड़ों को किसी द्रव या गैसी पदार्थ में से फिल्टर पेपर की साहता से प्रत्थक किया जाता है, तो उसे निस यंदन कहा जाता है, इस प्रकरिया में जिस फिल्टर पेपर का वो है ठोस कड़ों पर को पार नहीं करने देते और द्रव या गैसी कड़ों को आसानी से पार होने देते हैं जिससे ठोस कड़ और द्रव के कड़ अलग-अलग हो जाते हैं और इस प्रकार द्रव जो है शुद्ध हो जाता है अगला कोश्चन है कक्षव 5 की पार्ट पुस्तक में दिये गए गोल कुंडा किले के मानचित्रे 1 cm जमीन पर 110 km की दूरी को दर्शाता है इस मानचित्र के फतह दर्वाजे से जमाली दरवाजे के दूरी 10.7 सेंटी मीटर है जमीन पर उन दोनों दरवाजों के बीच की जो कम दूरी होगी वो क्या है तो यहां पर व्याख्या देख लेते हैं तो यहां पर क्या है एक सेंटी मीटर का कितना दिया है एक सेंटी मीटर की जमीन की दूरी कितनी है तो यहां पर 110 कि फते से जमाली की बीच की दूरी दोनों की दूरियां यहां पर हैं अब इसके अनुसार क्या है दोनों में multiply कर देंगे फिर जितना answer आएगा फिर उससे 1000 से divide कर देंगे तो हमारा answer क्या है वन पॉइंट वन सेवन सेवन किलो मीटर तो हमारा answer कौन सा सही हो जाएगा बी ओप्शन यहां पर सही है अगला question देखते हैं तीन राजियों का बहुत समूझ जिसके किनारे पर बंगाल की खाड़ी इस से थे तुमा लीजे यह इंडिया का map south वाला हिस्सा है तो यह क्या है यहां पर बंगाल की खाड़ी है यहां पर हिन्डे महासागर है और इस साइड जो है गुजरात वाले में यह अरब-बाला है तो यहां पर देखते ही कौसे राज्ज है आंध्र प•डेश तो आंध्र पिदेश महरास्थ महरास्ट नहीं होगा क्योंकि ये बंगाल की खाड़ी की तरफ नहीं है ये अरफ सागर की तरफ है तो ये वाला एक ऑप्शन गलत हो जाएगा उडीसा, आंदर प्रदेस और तमिलांडू सारी के सारी बंगाल की खाड़ी की तरफ पढ़ते हैं, तो सी ओप्सन क्या है हमारा बिल्कुल सही है, उडीसा, आंदर प्रदेस और तमिलांडू तीन राजियों का वह समू है जिसके किनारे पर बंगाल की खाड़ी है, यह है खा इस्तित है आगे है माल लीजिए आप मर्द प्रदेश में हैं तो मर्द प्रदेश कहा है मैप में देखते हैं तो मैप में अगर देखें तो मर्द प्रदेश हमारा ये राजस्थान के राजस्थान वाले हिस्से के बगल में ही है तो मर्द प्रदेश उस राजी के साफे किस इस दिसा में हमारे देश के सरवादिक घने जंगल है तो जंगल जो है हमारे पूरव की तरफ है तो उत्तर पूरव जो है वो यहां पर सही होना चाहिए अगला है मांट एवरेस की चोटी की उच्चाई पूछी है तो 8,850 जो है वो हमारा सही आंसर है 8,850 आगे बैख्या देख लेते हैं मीशु का सबसे उच्चा सिखर मांट एवरेस समूदी तर से लबा 8,850 उच्चा है यह हमाले की चोटी है इसी नेपाल सागर माथा यानि स्वर्ग का शीर्ष नाम से जानते हैं विश्चु का सबसे गहरा भाग जो है प्रशान्थ महा सागर मेरियाना गर्त है जिसकी गहराई जो है 11,034 मीटर है आगे देखते हैं अगला कोशन तूटता तारा होता है तो तूटते तारी को हम उलका कहते हैं तूटते तारी को हम क्या कहते हैं उलका कहते हैं तूटता तारा उलका पिंड या गैसी पिंड होता है तो यह जो NCRT की ही बुक से है लेकिन यह 6 की जोग्रफी से लिया गया है सिक्स किलास की जोगरफी से लिया गया कोश्चन है तो देखते हैं तूटता तारा उलका पिंड या गैस ये पिंड होता है लाखों उलका पिंड और गैस की गोले हमारे सौर मंडल में जब भ्रमन करते हैं करते करते धरती के बायू मंडल में पिरवेश करते हैं तो बायू के साथ घर्षण होने के साथ गर्म होका जल जाते हैं फल सरूप चमांगदार प्रकाश उत्पन होता है इस घटना को ही तूटता तारा कहते हैं अंतरिक्ष में चारो ओचकल लगाने वाले ग्रहों के तूटते या पत्थरों को उलका कहते हैं कोई उलका बिना पूरी तरह जले परतिवी पर गिरती है तो उसे उलका पिंड कहते हैं अगला है खेजडी ब्रक्ष के बारे में नीची दिये गए कत्रों पर विचार कीज़े तो खेजडी ब्रक्ष जो है वो राजस्थान में होते हैं आगे डेकते हैं यह ब्रक्ष मोछिता रही पिया जाता है तो बिलकुल ठीक है आगे देखते हैं क्या है अइसे उगने के लिए अधिक जल के वशक्ता नहीं होती है यह बक्ष अपने तने में जल को संशेद करता इसका उपयोग अवशक्यस पर किया जाता है आगे ये ब्रेक्ष की चाल का उपयोग दवाईयों की बनाने में होता है तो तरलक्टी पर कीटों का प्रवाव नहीं पड़ता है आगे है ये ब्रेक्ष में बहुत कम पत्तियां होती हैं तो यहाँ पर सही ओप्शन हमको चुनना है तो यहाँ पर क्या है a b c d a b e to यहाँ पर बहुत कम पत्तियां होती है e को अगर हम कट कर देते हैं तो तो यहाँ पर क्या है a a b और d जो है वो हमारा सही है A, B और D तो इसी भी नहीं है कि अपने तने को कोई कैक्टस नहीं है जो जल को संचे करेगा इस कारण से क्या है A, B, D हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा आगे देखते हैं इसका व्याख्या देख लेते हैं खेजडी यह पेड़ है जो रेगिस्तानी अलाके में खूब पाया जाता है इसे ज़्यादा पानी की जुरुत नहीं होती इस पेड़ की चाल दवा के काम बनाने में आती है इस पेड़ की फलियों को सबजी भी बनाई जाती है इनकी पत्तियां वहाँ पर रहने वाले जानवर खाते है अगला कोशन देखते है किसी चात्र दौरा नीचे दिये कई कत्र पर विचार करना है मैं जिस छेत्र से आया हूँ वहाँ बारिश बहुत कम होती है गर्मी बहुत पढ़ती है अभी तक तो लग रहा है कि ये राजस्थान के बारे में बात करें आगे हैं हमारे घर मिट्टी के बने होते हैं घरों की दीवारें बहुत मौटी होती है और इन्हें मिट्टी से ही पोत का सुन्दर बनाया जाता है गरों की छटे कटीली जानियों से बनाई जाती है तो यह चात्र जो है निमली खित्में से किस राज्य से आया हो सकता है तो विकुल राजस्थान है ओप्शन में तो C ओप्शन क्या है हमारा सही हो जाएगा आगे देखते हैं अगला कोशन है किसी सभा में अपना परिचाय देते समय किसी चात्र के कथन का विचार कीजिए मैं जिस जगे से आया हूं वहां क्या देखते हैं लोग सरसों सरसों से बनी मचली पकी खाना पसंद करते हैं तो सरसों की बनी मचली कहां खाना पसंद करते हैं यह जो समुद्र क किनारे वाले हैं वहां सब नारियल के तेल से बनी मचली खाते हैं तो यह गोवा नहीं हो सकता केरल नहीं हो सकता मिजोरम नहीं होगा बाकी कश्मीर जो है यह सही आंसर हो जाएगा तो कश्मीर जो है सही आंसर आगे देखते हैं निम्लिकित में से सही कथन चुनना है कोई वजस हाती एक दिन में दो कोईंटल से भी अधिक हरे पत्ते और जाड़ियां खा सकता है अत्य दिक भारी होने के कारण अधिकांश हाती बहुत ज़्यादा आराम करते हाती बहुत ज़्यादा सोते नहीं है यह वालग गलत हो जाएगा यहां तक कि तीन महीने के आयू के बच्चे का भार जो है 200 किलोग्राम होता है अधिकांश हाती एक दिन में 9-10 गंटे सोता है तो बहुत ज़्यादा नहीं सोता है बाकि इसका सही आंसर महीने के आयू मतलब एक महीने के बच्चे होगा तो उसका समानिता भार जो है लबद 200 किलोग्राम होगा आगे देखते हैं बाकि उसकी ब्याख्या यही है कि एक वयस्क हाती एक दिन में 100 किलोग्राम से ज़्यादा पत्ते और ज़ड़ियां खा लेता है हाती बहुत कम आराम करता है यह एक दिन में केवल 2 या 4 गंटे ही सोता है हाती को पानी और कीचर से खेलना बहुत पसंद है इससे उसके सरीर को ठनक मिलती है उसके कान भी पंक की तरह होते हैं गर्मी लगने पर पंक आती अपने कान को हिला कर हवा करता है अगला कोशन है एक समूर को चुनिये जिसका प्रियोग पुना चक्रन के पश्याद किया जा सकता है मतलब यहां पर ऐसी चीज़ें दी गई ह होता है आगे है चादने समाचाट पत्र प्लास्टिक की भूतलें और बैटरी आगे है तो नहीं है लोहे की कीले कांच की बोतले इस चील मक और गत्ते का डिब्ब आगे चमणे का बैग लकडी का मेज प्लास्टिक फूलदान चाद्रें तो यहां पर जो सही आंसर वह तो स C आप्शन लग रहा है, C आपशना है, लोही की खिले, इसलिंगन की बतली भी दे Adam spoke,ена और 아ी आपको दिभबी धोनी किले जाता है, इसलिंगन को कबतली खंच,racon間 सब्ति काना खंच,ική लिए। तो C couleur सही हो जाएगा आगे देखते हैं निमलीखित का मिलान करना है छोले वटूरे छोले वटूरे कहां खाते हैं तो छोले वटूरे पंजाब मेंखाते हैं नारियल डली करी के साद उबला टेपियो का तो नारियल कहां होगा आगे सर्सों के तेल से बनी पकी मचली ये कश्मीर में है तो D ओप्षन हो जाएगा और नारियल के तेल से बनी पकी मचली तो एक तो D मिल गया D हमारा थड़ में होगा और E जो है वो हो जाएगा E वाला उप्षन पंजाब जो है पहले में है तो पहले में E है और पहले में E है सर्सों के तेल से बनी मचली ये हो जाएगा कश्मीर तो तीसरा D है तो A ढूणना है तो एक इसमें D है और इसमें D है लेकर इस स्टार्टिक में E जो है वो एक में ही है तो हमारा D ऑप्षन क्या है यहाँ पर सही हो जाएगा बागी ऑप्षन में यही है दिख लीजे आगे है अपनी एक अक्षा फूर्थ के पर्यावरन अध्यन के विद्यार्थियों के रचनात्मक आंकिलन के लिए उप्युक्त कारे का चुनाओ कीजिए पहले है मतलब यहाँ पर जो रचनात्मक आंकिलन के लिए उप्युक्त कारे जो है वो यहाँ पर रिसाइट करना तैने और डूबने के पार्ट करने के लिए कराब तो डूबने और तेडने के लिए कि जो भी तेरते हुए देखे और दूबने उसको आकिलन करे और बातचीत करे तो यह काफी हाथ तक सही है तेडने और डूबने की परिभासा ब्याक्या तो डठने वाला कुछ भी नहीं होना चाहिए आगे है जो कि दूबता है और उस पर डिसकस करें तो बच्ची को जादा समझ में आएगा तो बी ओप्शन के आए बलकुछ सही हो जाएगा आगे देखते हैं यहां पर वही चीजे हैं एक बार देख लेते हैं कक्षा फोर्ट के परियावरा अर्धियन में विद्यार्थी के रचनात् और टैंड़ने के पिकरिया का अउन्ओकन करने के लिए क्रिया कलाप करने का उप्योक्त है आँ सीखने के लिए रचनात्मक आंखलन या मूल लियांकर में शिक्षन के पिकरिया अमें जाच और संथूलन का एक नीरंतन तड़ीकों गास्ट में बच्ष्थेंआग है। पॉशल का समावेश करना चाहिए क्योंकि यह प्रहुत साहित करता है कि तो यहां पर कौन सा होगा क्रेटिविटी बिल्कुल होनी चाहिए पीर लर्निंग अपने मतलब से फाठियों के साथ सीखना डिसिप्लिन इंदा क्लास डिसिप्लिन बहुत ज्यादा क्लास में को तो एकड्रा सही है और यहां अगर दो अप्शन को तो एक टो इक दम हृफ में एक एक हो जाएगा और ऐ और यहां हुआ साहिए और दी जु आ gdzie हमसे पे टीन एन निये का हैं ए कि यू अपने साथ एज ग्रूप बालों के साहार सीखना हो समावेशáticas प voter Ul Plaats चुप जाओ, यह यह चुप जाओ, ऐसा करने से उनके जो लड़नेंग क्या होगी, एफेक्ट होगी तो ऐसा नहीं करना है, बागी डियो औक्षन और सही है, आगे देखते हैं, कक्षा फोर्थ के विद्यार्थियों को थीम, थीम क्या है, आश्रे के लिए कौन सी उप्योक् पुझ ताच को प्रोसाहित करती है, तो विद्यार्थियों को विभिन प्रकार के घरों के चित्रे एकत करने के लिए कहना, विभिन प्रकार के आश्रयों के चित्रे साजहा करना, और विभिन प्रकार के निर्मार इस्थलों पर जाने के उपरांद विद्यार्थियों को अप करके सीखना खुद करके और खुद बच्चों को ज्यादा से ज्यादा इन्वार्व करना तो हमारे सी option क्या हो जाएगा सही हो जाएगा आगे देखते हैं प्राथ में कख्षाओं का परियावरण अध्यान वहे विशे चेतर है जिसमें एकी करण है तो इसमें परियावरण सिख्चा के सम प्रत्योंगों अध्यानders कोThere An पर बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि यहां पर सिर स्च की बाते नहीं यह इसमें साइंस की नहीं है सिर्भ और सिर्फ सोसल साइइंस की भी बात निहीं करता है उस environment की ही नहीं बलकी मिली जुली बातों का यहां पर discuss होता है इन बुक्स के माद्याम से आगे है निम्न में से primary इस्तर के पर्यावरण अध्यान का क्या उद्देश है तो यहां पर पर्यावरण अध्यान का उद्देश क्या है नमबर वन लेंगिंग बेदभाव से सम्मधिन मुद्दों को सिखाने वाले को सम्मधिन सील बनाना इस्तानी उपलब समगनियों के सदल प्रारभू का विकास करना C है विद्यार्थियों को उच्छ प्राथमिक विज्ञान सब प्रत्यों के लिए क्रिमे की रूप से तयार करना विद्यार्थियों को उनके आस पड़ोस में उपलब बेफसाइक बिकल्पों की और उन्मुक करना तो यहाँ पर यह ओप्शन बिल्कु सही हो जाएगा यहाँ पर जो परियावरन अध्यान का उद्देश यह है वो है लेंगिंग बेद भाव से सम्मंदित मुद्दों पर सीखने वाले को सम्वेदन शील बनाना तो यह ओप्शन क्या है बिल्कु सही हो जाएगा ब्याख्या में भी यही है कि प्राइमरी स्थर के परियावरन अध्यान के उद्देश है लेंगिंग समेरन सील का विकास ही समाहित है परियावरन अध्यन का उद्देश आउधारनाओं को समझाना तथा चिंतन करके अपनी अभीव्यक्ति देना उससे चात्र के बौध्य इस तर में बृध्धी होगी अगला कोशन है शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को भोजन तो इसका क्या है अब हम आगे जो है अ पूरे विडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है